मिनी लंदन मैख लुस्की गंज पक्रिती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आईए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन धनबाद में खराब कानून व्यवस्था को लेकर और बढ़ रही रंगदारी की घटनाओं को लेकर 30 नौंबर को व्यवसाई वर्ग गांधी सेवा सदन के समझ धन्ना प्रदशन करेगा धनबाद में व्यवसाई वर्ग का आरोप है कि हेमन सरकार व्यवसाईयों को सुरक्षा देने में विफल हो गई है इससे पहले भी व्यवसाई धन्ना प्रदशन कर चुके हैं इस सभागार में आज आयोए सभी पत्रकार बंदुगा बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और दिननन करता हूं जैसा कि आप सबों के संग्यान में है कि धन्बाद जिला इसले कई महिनों से काफी बुरे अफ्राज इतना चरम पर है कि लोगों का यहां वैपारियों का नहीं सभी और घर की और जाना आज यह भी इस्सित नहीं है अभी पिछले दिनों चेंबर ऑफ कॉमर्स ने एक ध्रमाद बंद कॉल किया था आगे हम लोग कदम उठा रहे हैं प्रादियों को सलाखों के पीछे डालेंगे और आप लोगों किसी वरकार का कोई डर्वह की बात नहीं है कोई कॉल स्वेकरा नहीं आएगा जबकि उस आं मेरे जैसा एक कहले यह समयदन सिल्कार करता के बास इस तरह का स्टेप लेने के लावार कोई नहीं था कि मैंने गांधी जी की मूर्ति के समझ एक सत्यागरह आंदोलन प्रारह में करूंगा यह तो उस दिन बताएगा अतिस तारिक को कितने लोग आते हैं अतिस तारिक को क्या समर्थन मिलता है और बाकी आप लोग है और पहले आना था अजी से भी हमारी बात हुए मैं अपने इस आंदोलन में धाती जंता पाटी के भी पांच लोगों को अमंत्रन भेजा है समर्थन मांगा है उसमें हमारे माननी सांसत महदे को भी मैंने वेक्तिवत वाट्शिप में भेजा है बिधायक जी को भी भी बेज सवाल विधायक जी के लिए अच्छा है धनबाद में गिर्ती विधिवयस्था ध्वस्था बेलगम कानून अप्राधिक गतिविदी लगातार बढ़ रही है तो कई दिनों से यहां के लोग बेवसाई वर्ग हैं लगातार उन पर हमला हो रहा है लगातार उनों को रंगद एक घंटे के बाद फिर पुना परचा जारी हो जाता है जो पिछले वार हम लोगों ने देखा दिपक अगरवाल नामक जो कार सेंटर के विवसाई थे उनको गोली लगी और लगभग 15 मिलट के बाद एक नया परचा जारी हो गया यह तो भी टेलर है पिक्चर अभी बाकी है उसके बाद से लगातार बैपारी दहसत में है बैंक मोर जैसे इलाका जो रात दसवे तक गुल जार रहता था आज 8 वजे बंध होना शुरू हो गया जो बेवसाईस कोलर टाइट करके सिनात तान करके अपने बैपार को बैठते थे काउंटर में बैठते थे आज वो चाफ को बैठा रहे हैं कुछ बैपारी लोग धंबाद छोड़ने का नियने ले लिया है यो धंबाद के भुष के लिए बहुत दुक्षान और बहुत सर्म की बात है कानून नाम का कोई चीज नहीं रहा कानून शाशन पशाशन पूरी तरह दोहस्त है आज आम नागरीक बेवसाई अगर सुरक्षित नहीं है तो कौन सुरक्षित है आज बेवसाई वर्ग बैपार करता है बैपार करने के बाद वो जीएस्टी देता है अपने ट्रांजेक्शन का जीएस्टी से सरकार को लाव होता है और जीएस्टी देने के बाद वो जो सुध मुनाफा करता ह है उसका income tax भी देता है आज बैपारी वर्ग दिस भर में सबसे ज़्यादा रेविन्यू देने वाला कोई वर्ग है वो बैपारी वर्ग है दोसाइश समाज है जिससे पूरा तंत्र चलता है आज अगर वह सुरक्षित रही है तो कौन सुरक्षित है करवाई की गई है क्राइम कहा रुख रहा है आज धनबाद के जो हैं यहां डीस्प करूप में पहले कारेरत थे लगा था कि आएंगे तो धनबाद में कुछ नया करेंगे धनबाद पहले वह कुछ एस स्थी एक लंभी गाथा लिख लिखके गया है एक बड़ी परतिमा पारिलाल मीना अनिल पाल्टा शुमन गुपता एक महिला पुलिस अधिकारी अकेली आज तो एक स्थी के नीचे दो एसपी है एक ग्रामिन एसपी एक सीटी एसपी है उससे में वह करते थे अकेली सुमन गुपता पूरे धनबाद को कंट्रोल की हुए आज मोडल थाना बन जब रूरते हैं अपने मुव मोडता है जवाना जब अंगलाई लेता है संकल्प फिर बनती है कहानी बनते हैं अनमिक निसां देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां